फिल्म अभिनेत्री Hema Malini जहां कान्हा की नगरी में राधा रानी की सखी बनकर आईं, वहां उन्होंने ब्रजवासियों को बड़े ही सुनहरे सुनहरे सपने दिखाए और इस मथुरा नगरी को भी सुंदर और विकसित जिला बनाने के वादे किए, जिन्हें सुनकर यहां की जनता ने उन्हें Modi सरकार के लिए दोनों बार मजबूती के साथ बम्पर वोटों से जिताकर संसद तक भेज दिया और अपना जनप्रतिनिधि बना दिया। मगर आज जिस तरह से कोरोना के दौर में ब्रजवासी बिना ऑक्सीजन और बिना इलाज के तड़प तड़प का दम तोड़ते हुए दिखाई देते हैं, ऐसे समय में जिस तरह से सांसद पिछली बार की तरह इस बार भी गायब हैं, उससे मथुरा की जनता की वो सारी उम्मीदें हवा हो गईं जिनके लिए उन्होंने Mumbai की हीरोइन को अपना सांसद बनाया था, क्योंकि उनके विपत्ति के समय में भी सांसद गायब रहेंगी तो फिर अपना दुखड़ा किसके सामने ये लोग रोएंगे। जब हमने लोगों से कोरोना के दौर में गायब सांसद के बारे में पूछा तो महिला क्या पुरुष ने सबने एक जैसा ही जवाब दिया।
भैया ये यहाँ कोई सुविधा नहीं है हमारे यहाँ, और ये मासूम फासूम लगाते हैं मोड़े से, न तो वो भी मिल रहे और न कोई दवाई मिल रही, और कोई देखने को नहीं आता है यहाँ पर, कोई अधिकारी नहीं आया अभी तक।
सांसद को कभी नहीं देखा है। मथुरा, वृंदावन, गोवर्धन यही धामों में आती हैं, चली जाती हैं, आश्वासन देती हैं कि भाई चलो गेहूँ काटते हैं हम, आरी ले लेती हैं किसी से और कोई काम करती नहीं है, वायदा करके चली जाती हैं।
देश भर में कोरोना को लेकर तमाम लोग परेशान हैं। आप देख रहे हैं कि किस तरह आज खाने से लेकर आज नौकरी से लेकर हर चीज़ में आज लोग परेशान हैं। स्थिति ये बनी है कि लोग अपने पेट के लिए आज खाना तक मतलब नहीं कर पा रहे हैं और इस दौरान जिस तरह लोग आपस में एक दूसरे की मदद कर रहे हैं, शासन प्रशासन कहीं इसमें मदद नहीं कर पा रहा। वहीं जिन जिन प्रतिनिधियों को आम जनता चुनती है, जिन प्रतिनिधियों को ये सोच के चुनती है कि ये प्रतिनिधि हमारे लिए बहुत कुछ करेंगे और सरकारी हमें बहुत मदद दिलाएंगे और हमारी परेशानी जो आफत है उसमें भी हमारा ये ख्याल रखेंगे।
मथुरा की प्रतिनिधि सांसद Hema Malini जी लापता हैं, जनता के बीच में नहीं है। जब वोट मांगने की बारी आती है तो जनता के बीच आकर खड़ी हो जाते हैं और वोट मांगती हैं और जनता की बड़े बड़े वादे करते हैं कि हम आपके लिए हमेशा खड़े हैं, आपके लिए हमेशा साथ देंगे, हमेशा सहयोग करेंगे। लेकिन आज जैसे कोरोना जैसी महामारी में जितनी मथुरा की जनता को उनकी ज़रूरत है, लेकिन उनका कोई अता पता नहीं है, वो लापता हैं।
हम यही कहना चाहते हैं कि मथुरा वासियों ने इतने विश्वास के साथ Hema Malini जी को यहाँ से जिताया, यहाँ का सांसद बनाया। उन्होंने यहाँ अभी तक आके ये नहीं देखा इतनी आपदा की घड़ी में लोग कैसे सरवाइव कर रहे हैं, कैसे अपनी जिंदगी को मतलब सरवाइव कर रहे हैं, कैसे झेल रहे हैं। ना यहाँ पे आती हैं, ना देखती है कि क्या व्यवस्था है क्या नहीं है, बस उनका कुछ पता ही नहीं है, लापता है वो तो है ही नहीं है मथुरा के अंदर।
तो सुना आपने किस तरह से लोग इस महामारी के समय में परेशान हैं और इलाज के लिए तड़प रहे हैं और अपना दुख बयां कर रहे हैं। कान्हा की जन्मस्थली मथुरा में जहां आज दुख की घड़ी में लोग खुद को छला हुआ सा महसूस करते हैं, वहीं सांसद hema malini महीनों से लापता हैं, जबकि वो टीवी पर विज्ञापन में तो दिखाई देती हैं, लेकिन मथुरा के अपने संसदीय क्षेत्र से सैकड़ों हजारों किलोमीटर दूर हैं। News World India के लिए मथुरा से सुरेश सैनी की रिपोर्ट।